अब हम पढ़ेंगे कि इंसुलिन जब बॉडी में रिलीज़ हो जाए तो उसका क्या क्या इफ़ेक्ट होता है और कहाँ कहाँ पे कौन कौन से मेटाबॉलिज्म पे इफ़ेक्ट होगा। फर्स्ट फंक्शन है ऑन कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म। तो कार्बोहाइड्रेट की मेटाबॉलिज्म पे ये किस तरह से इफ़ेक्ट करेगा, इसके भी फर्दर अलग अलग आप कह सकते हो कि तरीके हैं जिसकी वजह से कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म पे असरअंदाज होगा ये। ए पॉइंट है हमारा कि it increases the entry of glucose into cell. ये ज़्यादा से ज़्यादा ग्लूकोज को सेल के अंदर मूव करवाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा ब्लड ग्लूकोज लेवल जो ज़्यादा हुआ हुआ है तो उस ग्लूकोज को ब्लड में से सेल के अंदर मूव करवाएगा। कैसे मूव करवाएगा? By stimulating the process of facilitated diffusion. अब फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन क्या है? तो पहले डिफ्यूजन समझ लें। ये ये टर्म इससे पहले भी हम पढ़ चुके हैं, बायोकेमिकल प्रिंसिपल्स में हमने ये टर्म, इस टर्म की डेफिनेशन की थी। तो डिफ्यूजन क्या होता है? Movement of molecule from higher concentration to lower concentration is called diffusion. अब फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन क्या होता है? तो फैसिलिटेट करना, किसी को कोई सहूलत देना, तो फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन क्या है कि ये जो मूवमेंट हो रही है हायर मॉलिक्यूल से लो, हायर मॉलिक्यूलर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जो मॉलिक्यूल की मूवमेंट हो रही है, तो ये किसी की वजह से होगी, किसी कैरियर की वजह से होगी। कोई चीज़ है जो कि ग्लूकोज को ले के जाएगी हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ। अब क्योंकि हम बार बार कह रहे हैं कि ब्लड में ग्लूकोज का लेवल ज़्यादा हुआ है तो हायर कंसंट्रेशन कहाँ है? ब्लड में। और इसी फंक्शन के स्टार्ट में हमने पढ़ा कि ग्लूकोज की एंट्री कहाँ करवा रहा है इंसुलिन? सेल के अंदर। तो मूवमेंट होगी ब्लड से सेल के अंदर। कौन से प्रोसेस के थ्रू होगी? फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन के थ्रू होगी। कहाँ पे होगी? Specially in muscles, adipose tissues, the heart, smooth muscles of uterus by activating glucokinase. और ये होगी कैसे? ग्लूकोकाइनेज को एक्टिवेट करवा के। अब ग्लूकोकाइनेज क्या है? एज, ए एस ई एज, जिस भी टर्म के एंड में आएगा तो वो एंजाइम के लिए आ, वो एंजाइम का जो है नाम होगा या वो एंजाइम को शो करवाएगा, ए एस ई एज। तो ग्लूकोकाइनेज एक ऐसा एंजाइम है जो कि इस प्रोसेस को कैरी आउट करवाएगा। अब इस स्टेटमेंट को, ये हमारा जो फर्स्ट फंक्शन है कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म पे, उसका भी फर्स्ट पार्ट है ए पार्ट, हमने उसी को फ़िलहाल उसका सिर्फ एक स्टेटमेंट पढ़ा है, बट ऑन दी से आपको समझ आ गया होगा कि आप आगे भी इसका कोई स्टेटमेंट रहता है।
तो फर्स्ट स्टेटमेंट में हमें ये समझ आई, ये जो नीचे समराइज फॉर्म लिखी है इसको एक नज़र देख लें कि इंक्रीज़ करवाता है एंट्री ऑफ ग्लूकोज, कैसे, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन के थ्रू, और किस कौन से एंजाइम को एक्टिवेट कराएगा, तो ग्लूकोकाइनेज को एक्टिवेट करवाएगा। अभी हम फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन को और समझते हैं कि ये है क्या। ये आपके सामने एक स्लाइड है, ये लिपिड बायलेयर की आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ये ग्रीन कलर के इसमें जो है प्रोटीन के ट्रांसपोर्टर्स जो हैं वो नज़र आ रहे हैं आपको, जो कि कैरियर की तरह काम करेंगे और ये ग्लूकोज़ को सेल के बाहर से यानी कि ब्लड से सेल के अंदर की तरफ मूव करवाने में मदद देंगे। इसीलिए हमने इसको कहा था कि ये फैसिलिटेटेड डिफ्यूज़न है। और डिफ्यूज़न क्यों कहा था हमने, क्योंकि ब्लड में कंसंट्रेशन जो है ग्लूकोज की वो ज़्यादा है, तो हायर टू लोअर मूव करवाएगा, तो ये डिफ्यूज़न है। और फैसिलिटेट इस वक्त ये करवा रहा है इसका प्रोटीन। तो ग्लूकोज की मूवमेंट होगी। अब अगर आप गौर करें तो ये जो फर्स्ट स्ट्रक्चर नज़र आ रही है आपको प्रोटीन की, जो ग्रीन कलर के जो प्रोटीन है कैरियर है, ये जो चैनल की आपको स्ट्रक्चर नज़र आ रही है, इसका आप देखें तो सेल के एक्सटीरियर एक्सटीरियर जो पोर्शन है वहाँ पे ये इसका जो इसकी जो साइट है वो ओपन है, ठीक है, और जो सेल का इंटीरियर पोर्शन वहाँ पे इसकी साइड क्लोज्ड है। और इसके अलावा ग्लूकोज की शेप और इस इस जो ये बाइंडिंग प्रोटीन साइट है यहाँ पे इसकी शेप आपको रिजेंबल करती हुई एक दूसरे जैसी नज़र आएगी। तो अब क्या होगा कि ये ग्लूकोज आएगा इस प्रोटीन के साथ जाके अटैच हो जाएगा। सेकंड स्ट्रक्चर में देखें वो एंटर हो गया इसमें। एंटर होने की वजह से क्या होगा कि वो इसकी इस ये जो बाइंडिंग साइट से है इसके अटैच होने के बाद इस प्रोटीन की शेप को चेंज कर देगा। अब अगर आप नोट करें तो थर्ड ये जो स्ट्रक्चर है उसमें जो एक्सटीरियर साइड है वहाँ पे ये क्लोज हो चुकी है इसकी साइड और जो इंटीरियर है वो ओपन है। तो अब इस तरह से क्या होगा कि इस तरह से होने के बाद ये जो ग्लूकोज है ये सेल के अंदर मूव कर जाएगा और जब सेल ये जो ग्लूकोज है सेल के अंदर मूव करेगा या आप कह सकते हो कि जब ये ग्लूकोज जो है ये प्रोटीन को लीव कर देगा तो फिर क्या होगा, तो फिर से जो प्रोटीन की स्ट्रक्चर है वो अगेन बिल्कुल वैसी हो जाएगी जैसे कि फर्स्ट वाली स्ट्रक्चर थी। तो ये होती है फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। हमने क्या पढ़ा था कि इंसुलिन जो है ये क्या करेगा, ये ग्लूकोज की एंट्री सेल में ज़्यादा कराएगा, कौन से मैकेनिज्म के थ्रू, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन के थ्रू। और ये फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन जो है ये आ, कौन कौन से आ, हमारी बॉडी में कहाँ कहाँ पे ज़्यादा होगी। और इसके अलावा हमने ये पढ़ा कि बाय ये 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 जो मैकेनिज़्म है ये कैसे कैरी आउट होगा, बाय एक्टिवेटिंग ग्लूकोकाइनेज एंजाइम। ये सेकंड स्लाइड है।
इसको देखें, आपको नंबरिंग नज़र आ रही है। फर्स्ट नंबर पे इंसुलिन है, इंसुलिन आया अपने रिसेप्टर के साथ जाके अटैच हुआ। ये जो डबल लाइनिंग है ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन की है। ये इंसुलिन अपने रिसेप्टर के साथ जाके अटैच हुआ तो इसकी वजह से सेकंड स्टेप के बाद आप थर्ड पे देखो तो ये जो प्रोटीन है ये ओपन हो गए। अब ये ग्लूकोज जो कि आउटसाइड है या आप कह सकते हो कि ब्लड में है, वो वहाँ से मूव करवाएगा, करेगा और सेल के अंदर आएगा। सेल के अंदर आके ये फोर्थ स्ट्रक्चर आप देखो, वहाँ पे वो ग्लूकोज था, अलग अलग थे, मोनोमर था कार्बोहाइड्रेट का। अब यहाँ सेल के अंदर आया तो ये सब एक दूसरे के साथ मिल गए हैं और एक दूसरे के साथ ज्वाइन हो गए हैं और ये पॉलीमर बन गया। तो ये है ग्लाइकोजन जो कि पॉलीसेकेराइड है। आपको यहाँ पॉइंट वन और थ्री के बीच में, स्टेप वन और स्टेप थ्री के बीच में ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर फोर लिखा हुआ नज़र आ रहा है। इस इस पॉइंट को हम डिस्कस करेंगे, इसीलिए यहाँ पे ये रिपीट करवा रही हूँ कि यहाँ पे ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर फोर लिखा हुआ है। तो अब नेक्स्ट स्लाइड में हम देखते हैं, ये हमारा पहला फंक्शन, फर्स्ट हमारा फंक्शन कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म का ए पार्ट का ही सेकंड स्टेटमेंट है। But on the other hand insulin does not facilitate glucose entry into brain and RBC. लेकिन दूसरी तरफ इंसुलिन की वजह से ग्लूकोज ब्रेन और आरबीसी में मूव नहीं करेगा। अब क्यों नहीं करेगा? नीचे ये जो टेबल बना हुआ है, फर्स्ट कॉलम में आप देखो तो ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर्स होते हैं। ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर को हम एब्रीवेट करेंगे जी एल यू टी से। ये चार तरह के हैं, one two three four. Second column आप देखें, यहाँ पे है इंसुलिन सेंसिटिविटी। तो ये जो ट्रांसपोर्टर हैं, कोई कुछ ऐसे हैं जो कि इंसुलिन सेंसिटिव होंगे, कुछ ऐसे हैं जो कि नहीं होंगे। मतलब ये कि कुछ इंसुलिन के ऊपर डिपेंड करेंगे, कुछ इंसुलिन पे डिपेंड नहीं करेंगे। जैसे आप नोट करो तो G L U T one two three insulin independent है, लेकिन G L U T four insulin dependent है, ठीक है, यानी कि ये इंसुलिन की मौजूदगी में काम करेगा। अब प्रीवियस स्लाइड में ये पॉइंट जो मैंने आपको उस वक्त नोट करने को कहा था कि ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर फोर है जो कि इंसुलिन डिपेंडेंट है, जो इंसुलिन की मौजूदगी में ये अपना फंक्शन जो है वो शो कर रहा है या अपना फंक्शन जो है परफॉर्म कर रहा है। अब हमारा ये क्वेश्चन था कि क्यों वो ब्रेन और आरबीसी में नहीं मूव करता है, तो इस वजह से नहीं मूव करता कि ये जो थर्ड कॉलम है टिश्यूज़ आपको नज़र आ रहा होगा, तो इंसुलिन इंडिपेंडेंट जो ट्रांसपोर्टर्स होते हैं वो होते हैं ब्रेन में, आरबीसीज में और इसके अलावा किडनी में, लीवर में, इंटेस्टिनल सेल्स में और प्लेसेंटा में। ये सारे वो टिश्यूज़ हैं जहाँ पे इंसुलिन इंडिपेंडेंट ट्रांसपोर्टर हैं। तो क्योंकि ये जो टिश्यूज़ हैं ये इंसुलिन इंडिपेंडेंट ट्रांसपोर्टर कंटेन करते हैं, जिस वजह से यहाँ पे जो मूवमेंट है वो इंसुलिन की वजह से नहीं होती। तो फिर कहाँ पे इंसुलिन की वजह से मूवमेंट होती है? स्केलेटल मसल, स्मूथ Skeletal muscles, smooth muscles, cardiac muscles और एडिपोसाइट्स में। Second function B, it increases utilization of glucose for energy. अब क्या करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा ग्लूकोज़ को इस्तेमाल करेगा, यूटिलाइज कहते हैं हम इस्तेमाल करने को, ज़्यादा से ज़्यादा ग्लूकोज़ को इस्तेमाल करेगा ताकि एनर्जी जो है वो प्रोवाइड की जा सके बॉडी को। Third function C, it increases glycogen storage in cell. वो जो ग्लूकोज सेल के अंदर मूव किया था वो कहाँ जाएगा, अब वो ग्लाइकोजन की फॉर्म में स्टोर हो जाएगा। D function, it increases the conversion of glucose into fat. अब क्या हुआ, हमने इससे पहले जो फंक्शन पढ़े, फर्स्ट में हमने ये पढ़ा कि ग्लूकोज जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा ब्लड से मूव किया, सेल के अंदर आया। सेल के अंदर आने के बाद ग्लूकोज को इस्तेमाल किया ताकि एनर्जी प्रोवाइड की जा सके, ठीक है। फिर हमने ये पढ़ा कि उसको इस्तेमाल करने के अलावा क्या किया गया, जो ग्लूकोज आया था उसको ग्लाइकोजन में कन्वर्ट किया। अब हम ये कह रहे हैं कि ग्लूकोज को फैट में कन्वर्ट किया ताकि उसको एडिपोज टिश्यू में स्टोर किया जा सके, ठीक है। हमने चार फंक्शन पढ़े कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म पे। फर्स्ट हमने ये कहा कि ग्लूकोज को ज़्यादा से ज़्यादा सेल के अंदर मूव करवाया। फिर हमने ये कहा वो जो सेल के अंदर ग्लूकोज मूव करवाया गया था उसको इस्तेमाल किया ताकि उससे एनर्जी प्रोवाइड की जा सके। फिर हमने ये कहा कि वो जो ग्लूकोज सेल के अंदर मूव किया है वो ग्लाइकोजन में कन्वर्ट होगा। और अब हम ये कह रहे हैं कि और जो एक्सेस ग्लूकोज है उसको फैटी एसिड्स में, फैट्स में कन्वर्ट करेंगे ताकि इस फॉर्म में उसको एडिपोज टिश्यू में स्टोर किया जा सके। Second function on fat metabolism. तो इसका फैट मेटाबॉलिज्म पे क्या इफ़ेक्ट होता है? इंसुलिन का फैट की मेटाबॉलिज्म पे ये इफ़ेक्ट होता है कि ए पॉइंट इसका ये है, it insulin forms fatty acid from excess liver glucose. जो अब एक्सेस लिवर ग्लूकोज थी उससे इंसुलिन फैटी एसिड बना लेगी, ठीक है। प्रीवियस स्लाइड में हमने क्या कहा था कि ये फैट्स बनाएंगे। यहाँ पे आपको इमेज में नज़र आ रहा होगा, ये जो मरून कलर से लिखा हुआ है, ग्लूकोज से ग्लाइकोजन में कन्वर्ट हुआ, ग्लूकोज से फैटी एसिड में। तो अब ये जो फैट यहाँ पे हमारे जो डी फंक्शन में फ़ैट लिखा हुआ है, इसका मतलब ये है कि अभी फ़ैट में कन्वर्ट नहीं होगा, अभी फैटी एसिड में कन्वर्ट होगा। फैटी एसिड जो है वो फिर फर्दर ट्राइग्लिसराइड में कन्वर्ट करेगी, फाइनली फ़ैट में कन्वर्ट होगा ताकि उसको एडिपोज टिश्यू में स्टोर किया जा सके। तो ये फैटी एसिड में कन्वर्ट हुआ। यहाँ पे भी हम वही बात को कंटिन्यू कर रहे हैं। क्या कहा हमने कि फ़ैट की मेटाबॉलिज्म पे कैसा इफेक्ट होगा कि इंसुलिन फैटी एसिड्स बनाएगा, ग्लूकोज से फैटी एसिड बनाएगा।
Insulin form fatty acid from excess liver glucose कैसे? By activating acetyl S Co A carboxylase. यहाँ पे जो एस है ये एस नहीं है, तो ग्लूकोज से फैटी एसिड बनेगा। कौन सा एंजाइम इन्वॉल्व होगा? एसिटाइल को ए कार्बोक्साइलेज। फिर अगेन इस नाम के एंड में भी एज है तो ये भी एंजाइम है, तो ये एंजाइम क्या करता है? ये ग्लूकोज को फैटी एसिड में कन्वर्ट करवाता है। फिर इसके बाद इसी फंक्शन के और भी पार्ट हैं, वो आपको जो नेक्स्ट इसी वीडियो लेक्चर का जो नेक्स्ट पार्ट है उसमें आपको वो मिलेगा। तो अब इतना आप इस स्लाइड में हम उसको समराइज़ करते हैं ताकि आप बाद में जब पढ़ो तो आपको इजीली समझ में आ, आ जाए। ब्लड में ग्लूकोज का लेवल ज़्यादा हुआ, इंसुलिन बॉडी में ज़्यादा रिलीज़ हुई, ताकि ग्लूकोज को ज़्यादा से ज़्यादा सेल के अंदर मूव किया जा सके। वो जो ग्लूकोज सेल के अंदर मूव किया था वो फैटी एसिड बनाएगा। ये फैटी एसिड फिर ट्राइग्लिसराइड में कन्वर्ट होंगे, ट्राइग्लिसराइड बनाएंगे। हमने पढ़ा था लिपिड के चैप्टर में कि जो फैट्स हैं वो हमारी बॉडी में ट्राइग्लिसराइड की फॉर्म में स्टोर होती हैं, और कहाँ स्टोर होती हैं ये भी हमने पढ़ा, तो एडिपोज टिश्यू में स्टोर होती हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा ट्राइग्लिसराइड बना के उनको एडिपोज टिश्यू में स्टोर करवाता जाएगा, जिसकी वजह से और उसके बाद क्या, जिसकी वजह से जो ब्लड ग्लूकोज लेवल है वो लो होगा। और इसके अलावा इसके साथ साथ ज़्यादा से ज़्यादा ट्राइग्लिसराइड बनाएगा और जो ट्राइग्लिसराइड की ब्रेकडाउन है उसको भी रोक देगा। तो ये ट्राइग्लिसराइड के ब्रेकडाउन के साथ आपको क्रॉस का साइन नज़र आ रहा है, तो ट्राइग्लिसराइड की ब्रेकडाउन जो है ये उसको रोक देगा। तो ये होगा इंसुलिन का इफ़ेक्ट ऑन फैट मेटाबॉलिज्म। लेकिन इसके और भी पॉइंट्स हैं जो कि नेक्स्ट लेक्चर में हैं, तो ये मत समझिएगा कि यहाँ पे फ़ैट की मेटाबॉलिज्म कंप्लीट हो गई तो वो नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू कीजिएगा। यहाँ पे मैंने इसलिए डिस्कस किया, यहाँ तक इसलिए यहाँ बताया है, आपको समझाया, क्योंकि हमने ये फ़ैट की मेटाबॉलिज्म के साथ ही कार्बोहाइड्रेट की मेटाबॉलिज्म का लास्ट फंक्शन रिलेट किया था। क्योंकि कार्बोहाइड्रेट में हमने पढ़ लिया कि वो ग्लूकोज को फ़ैट में कन्वर्ट करवाता है, फिर हमने बाद में दोबारा से वही फंक्शन पढ़ा के ग्लूकोज को फैटी एसिड में कन्वर्ट करवाएगा। तो मैं सिर्फ ये पॉइंट क्लियर करना चाह रही थी कि किस तरह से ग्लूकोज को फैटी एसिड में कन्वर्ट करवाया और उन फैटी एसिड को ट्राइग्लिसराइड में कन्वर्ट करवाया, फिर ट्राइग्लिसराइड को एडिपोज टिश्यू में कन्वर्ट करवाया ताकि उसको स्टोर किया जा सके।